अगर धर्मस्थले पर कोई मुसीबत आती है तो भगवान भी ये जानते होंगे कि उस मुसीबत का विनाश मेरे ही हाथों से होगा।
बॉलीवुड।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
जी हाँ मेरे भैया, अब तो साउथ इंडस्ट्री का बोलबाला है। अब तो भैया सिनेमा घर साउथ फिल्मों से ऐसे हाउसफुल हो रहा है कि साथ में चटाई पकड़ के जानी पड़ेगी, बैठने की जगह नहीं बची है। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए, मूवी की फुल स्टोरी एकदम शॉर्ट और झक्कास में बताऊंगा। साउथ इंडस्ट्री की फिल्म पुष्पा, RRR और KGF 2 की भारी कामयाबी के बाद दर्शकों में दक्षिण भारत की फिल्मों का क्रेज बढ़ता जा रहा है। यह फिल्म आचार्य भी इस साल की मोस्ट अवेटेड फिल्म रही है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं कोराटाला शिवाजी। वहीं फिल्म की बात करें तो फिल्म में साउथ सुपरस्टार चिरंजीवी और उनके बेटे रामचरण दोनों साथ में स्क्रीन शेयर कर रहे हैं। ऐसे में फैंस की उम्मीदें और उत्साह दोगुना बढ़ गई है, क्योंकि बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
यह फिल्म अब Amazon Prime पर भी देखी जा सकती है। तो अब चलते हैं मूवी की ताबड़तोड़ स्टोरी में। तो भाई लोग, ये कहानी तीन गांव और उसमें बसे लोगों की है जो प्यार विश्वास के जरिए एक दूसरे से बंधे हुए हैं। ये गांव धर्मस्थली सिद्धवानम और पद्मघतम के बीच बहुत प्यार और एकता को बताता है। वहीं धर्मस्थली गांव में एक मंदिर है जो कि बसवा के अंडर में आता है। फिल्म में बसवा का किरदार बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद निभा रहे हैं, जिसकी एक्टिंग में कोई शक नहीं। अब मंदिर बसवा के कब्जे में होने के कारण वह अपनी ही मनमानी करता है। वह एक अत्याचारी किस्म का शख्स है। अब विलन तो अत्याचारी ही होगा ना दोस्तों, कोई दान धर्म वाला थोड़ी ना होगा। तो पद्मघतम गांव के लोग आयुर्वेदिक रहन सहन के साथ जुड़े हैं, लेकिन उन्हें इस मंदिर में आने की इजाजत ही नहीं है। अब ऐसे में आचार्य के हाथ में है कि वह कैसे लोगों को उनके हक की लड़ाई लड़ने में सपोर्ट करते हैं। फिल्म में चिरंजीवी आचार्य की भूमिका में है और रामचरण सिद्ध की भूमिका में है। फिल्म में कैसे इन सभी कहानियों में सिद्ध की एंट्री होती है, यह देखना आपके लिए काफी दिलचस्प और रोमांचक होगा। तो दोस्तों बड़े कमाल और शानदार तरीके से सिद्ध की एंट्री होती है। फादर सन की जोड़ी को स्क्रीन पर देखना एक अलग ही एक्सपीरियंस है। मजे हुए अदाकार चिरंजीवी की तो बात ही निराली है। वहीं रामचरण भी स्क्रीन पर काफी कमाल लग रहे हैं। इसलिए तो कहता हूं दोस्तों कि बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। दोस्तों फिल्म में विलन भी काफी जोरदार है और हीरो भी काफी धमाकेदार है। ऐसे में लात घुसे बम धमाके तो ताबड़तोड़ होंगे ही, लेकिन मूवी में कुछ कमियां भी है मेरे भाई लोग।
अरे कहना क्या चाहते हो?
हाँ, ये बात सच है कि हीरो और विलन की एक्टिंग में कोई शक नहीं, लेकिन डायरेक्टर की सोच और डायरेक्शन में थोड़ा सा कमियां हैं, कई मामलों में काफी कमजोर है। शिवा की फिल्म आचार्य देखकर उनकी चार पुरानी फिल्मों का काम ज्यादा बेहतर लगता है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि बाकी फिल्मों के मुकाबले उनकी फिल्म आचार्य कमजोर साबित हो रही है। कहानी से लेकर डायरेक्शन तक में छुटपुट कमियां हैं। स्क्रीन प्ले बेहद कमजोर है। फिल्म के कुछ सीन्स ऐसे हैं जिन्हें और भी इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया।
फिल्म में खासियत सिर्फ यही बची है कि रामचरण और चिरंजीवी दोनों को साथ में स्क्रीन पर देखे जा सकते हैं और उनके एक्टिंग में कोई कमी नहीं। सोनू सूद भी कोई कम नहीं, एकदम फाड़ू लग रहे हैं। फिल्म में बंजारा गाना सेकेंड हाफ में है, वहीं से रामचरण का असली काम भी शुरू होता है। फिल्म में ऐसे गिने चुने सीन्स है जो कि दर्शकों को पसंद आ रहे हैं, जिन्हें उंगलियों पर गिना जा सकता है। बाकी फिल्म में हीरो और विलन की एक्टिंग में कोई कम नहीं, एकदम धमाकेदार परफॉर्मेंस है। दोस्तों फिल्म में लव स्टोरी भी है जो आपको अपनी गर्लफ्रेंड याद दिला देगी। दोस्तों आपको मूवी के बारे में और बारीकी से जानना है तो आपको मूवी ही देखनी पड़ेगी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए बस इतने मेरे दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।